डॉल्पा तेडी वेर में स्नाइपर पन स्कूल मज्जिदों में टेरर नेटवर्प हमस्की होवनक साज़्ष IDF के खिलाफ बड़ा प्लान गाजा में हमास का रियाप्शन देख इस्रैली सेना के होश उड़े होए हैं इस्रैली सेना की बंबारी के बीच हमास ने गाजा में जो व्यूर रचना की है बैनमिन नेतन याहू के पास उसका कोई तोड नहीं देख रहा इस्रैली सेना जिस ओर मूव कर रही है हमास ने उस रास्ते में बंब फिट कर दिया है ये सही है कि 19,000 फिलिस्तीनियों की मौत हुई लेकिन इस्रैली सेना की जीरो डेथ वार की स्ट्रैटजी के भी पर पच्चे उड़ गए है हमास के जबरदस्ट प्रतिक्रिया के वज़़ से ही 27 अक्टूबर से यानि जब से इस्रैल ने घाजा में जमीनी हमले शुरू किये है 121 इस्रैली सेनिकों की मौत हो गई है ये आकड़ा हमास ने नहीं बलकि इस्रैली सेना नहीं जारी किया है 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्टी में हमास ने ऐसी कौन सी तैयारी कर रखी है कि इस्रैली सेना घाजा पर अब तक कबजा पाने में असमर्थ रही है हमास ने ऐसी कौन सी हत्यार जुटा रखे हैं जिसका जवाब इस्रैली सेना के पास नहीं है हमास के लड़ाकों ने पूरे घाजा में फैली सुरंगों की रचना कैसे कर रखी है कि इस्रैली की सेना उनमें घुसने से पहले ही मात खा रही है इन सारे सवालों का जवाब डीटेल में दिखाएंगे अभी हमास ने इस्रैली सेना के खिलाफ जो चक्रवियो रचा है उसे देखिए हमास नए नए तरीकों से आईडिएफ के जवानों पर हमले कर रहा है हमास के आतंक्यों ने गोड़ियों के अंदर बम भर कर उसमें रोने की आवाज निकालने वाले स्पीकर लगा दिये है उनकी कोशिश थी कि इस्रैली बंदुकों की दलाश कर रहे आईडिएफ के जवान उसे बच्चों के रोने की आवाज समझेंगे जैसे ही उनके पास आएंगे बंब के धमाके में मारे जाएंगे लेकिन हमास डाल डाल खेल रहा है तो इस्रैल पाद पाद इस्रैल इंटेलिजन्स यूनिट ने इस साजिश का पता लगा के अपने जवानों को अलर्ट कर दिया जिसके बाद दिस पूजल स्कॉइर्ड में उन्हें निश्क्रे कर दिया इस्रैली सेना ने दाबा किया है कि हमास गुडियों और बच्चों के बैक पैक्स को जान बूच कर एक सुरंग शॉट के पास रखा था जो एक बड़े टरनल नेटमर्क से जोड़ा हुआ था हमास ने इस्रैली सेना के नजर से बचाने के लिए स्कूल में हधियारों का गोदाम बना रखा था हमास के पास बिना शक इस्रैल वाला वेपन पावर नहीं है लेकिन हमास के पास हथियारों में घरेलू रोके अफग्रेड़ेट एक पोटी सेवन और सोवियत संग के दौर के मशीन गन के अलावा कई सस्ते नए और चोरी किये हुए हथियार है कई ऐसे एडवांज हथियार भी मिले हैं जिनकी सप्लाई इरान ने की तो कुछ ऐसे हैं जिनका निर्मान उत्तर कोरिया में किया गया ये जानना भी बेहत दिल्चस्प है कि हमास की पसंदीदार राइफल कौन सी है सोवियत दौर में निर्मेट 7.62 मिलिमीटर कैलिबर वाली AK-47 असॉल्ट राइफल हमास का सबसे पसंदीदा हथियार है आतंकी इसकी मदद से कई राउंड तक गोलियों की बोचार करते हैं इसके अलाबा SVT, Dragono, Groose Semi Automatic 7.62 मिलिमीटर कैलिबर स्नाइपर राइफल का इस्तिमाल हमास 20 किलोमीटर दूर से हमला करने के लिए कर रहा है हमास के ट्रक, भारी, मशीन, गन, M2, ब्राउनिंग, HMG से लैसे हैं ये पैदल से न, हलके वक्तरवंद, वाहनों और कम उडान वाले विमानों को आसानी से निशाना बना सकते हैं ये समझना बहुत जरूरी है हमास जैसे संगठनों के पास जो भी हतियार हैं वो या तो इरान से आए हैं या हमास ने स्मगलिंग से उसे मंगाया है या सोवियत दौर के हैं इन हतियारों से हमास इस्रेल को नुकसान तो पहुँचा रहा है 9 किलो वाला RPG-7 रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट लॉंचर हमास का फेवरिट है ये काफी सस्ता और उप्योग में आसान है सोवियत संग का बना ये हतियार कंधे पर रहता है और एक ट्यूब से रॉकेट दागता है ये रॉकेट आसानी से 200 से 700 मीटर की दोरी पर मौझूद टैंकों को आसानी से तबाह कर सकता है हमास को इस्रेली सेना की ताखत का अंदाजा है इसलिए हमास ने 2014 से ही इस्रेली हमले का प्रतिकार करने की तैयारी शुरू करती थी जिन सुरंगों को नश्ट करने की बात हो रही है या नश्ट की जा रही है ये सुरंगे दुनिया के लिए जूबा है सोचे जरा 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चौड़े घाजा पट्टी में जमीन के नीचे हमास में 500 किलोमेटर लंबी सुरंग खोद रखी है इन सुरंगों में हमास की जान बसती है इनके हत्यार इनके लड़ाके इनके नेता सारे सुरंगों में शरण पाते हैं जहां तक सुरंगों के सफाय की बात है तो इसरेल ने बहुत सी सुरंगों को मठिया मेट कर दिया है लेकिन अभी ऐसी कई सुरंगे हैं जहां अभी इसरेल की सेना नहीं पहुँच पाई है इन सुरंगों को नश्च करने के लिए अब इस्रैली सेना इनके भीतर समंदर का पानी छोड़ रही है हमास का बचना मुश्किल लेने ना मुम्किन है लंबे वक तक हमास के टिके रहने की कोई संभावना नहीं देख रही है इराग जिससे से जादा हत्यार मिलने के हमास को उम्मीद थी उसने साथ छोड़ दिया है लहाजा हमास फंस गया है बाकि किसी भी अरब देश से उसे कोई मदद नहीं मिल रही जबकि इस्रैल को अमेरिका से सीधे हत्यारों की सप्लाई हो रही है नतीजा जमीन पर देख रहा है इस्रैल की ओर से ताबर तोड हवाई हमलों ने घाजा के कई शहरों को खंडैर में तब्दील कर दिया है ताजा हमले में गरीब 40 से ज़्यादा लोगों की मौप्त हो गई है सेंट्रल घाजा के एक शरणार्थी शिवे पर हुए हवाई हमलों में करीब 33 लोगों की जान चली गई है इनमें 14 महिनाएं और 4 बच्चे शामिल थे रफाज शहर में हवाई हमलों में करीब 8 लोगों की मौथ हो गई है हर बीते दिन के साथ इसरेल घाजा पर अपना नियंत्रल बना रहा है खान योनस में इस वक्त इसरेली सेना भीशन बंबारी कर रही है खान योनस इने घाजा के कई बड़े शहरों पर इसरेली सेना ने हमले तेज कर दिये है इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को बहुत गोर से सुनी क्योंकि जिन्हें योद्वेराम के उमीद देख रही है उन्हें बहुत निराश होना पड़ेगा बंदकों की मौट की हमास वाली धमकी का इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू के ओपर कोई असर नहीं देख रहा है इसरेल फिलिस्तीन की जंग देखते देखते कई पीडियां गुजर गए लेकिन 2023 में जिस तरीके से योद्व चड़ा है उसमें तबाही की नई कहानी लिखती है इसरेल इस इरादे के साथ मैदान में उत्रा है कि हमास के अंतिम आतंकी के जंदा रहने तक गोली चलाते रहना है जबकि हमास इसकी कोशिश कर रहा है कि बीते सालों के दरब बंधकों के नाम पर वो युद्ध विराम करवाएगा संयुक्त राश्ट में आवाज उठाएगा और विश्व विरादरी से इसरेल पर दबाव वनवाएगा कि वो हमास पर हमला नहीं करे हमास की ये कोशिश आंशे क्रूप से रंग धील आ रही है अमेरिका ने इसरेल को दो टूक कहा है कि हमास के आतंकियों को मौत की नीम सुलाने के दौरान ये खयाल रखा जाए कि किसी आम फिलिस्तिनी की इसमें मौत ना हो लेकिन युद में इसरेल इस कदर उलजा हुआ है कि अपनों तक को पैचानने में इसरेली सेना से बूल हो रही है इन तीन युद्धों को हमास ने 7 अक्तूबर को बंधक बना लिया था इस्रेली सेना ने गाजा पर हमला किया तो पहचान की संकट के कारण इन तीनों को गोली मार दी हाला कि इस्रेली सेना ने अपनी गलती को बोल कर ली है लेकिन युद में ऐसी गलती की संभावना लगातार पनी रहती है इस सवाल का जवाब ने तन्याहू के पास नहीं है क्योंकि इसकी तैयारी में अमेरिका जुट गया है जो बाइडन का कहना है कि वो एक नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण देखना चाहते है जिसे मैमूद अब बास 2005 से चला रहे है बाइडन चाहते हैं कि संगर्ष समाप्त होने के बाद नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण घाजा में कारेभार समाले घाजा में आखरी बार चुनाओ 2006 में होए थे इस चुनाओ में हमास को जीत मिली थी लेकिन हमास ने सरकार बनाते ही मैमूद अब बास की फट्य पार्टी के निताओं के खिलाफ हिंसा शुरू कर दी थी इस हिंसा में फिलिस्तीनी प्राधिकरण और फट्य के हजारों कारेगर्ता मारे गए इस हिंसा के बाद मैमूद अब बास ने हमास के प्रमुक इसमाइल हानिया को पद से हटा दिया था लेकिन हानिया ने इससे इंकार करते हुए फिलिस्तीनी प्राधिकरण से अपना रिष्टा तोड़ लिया था घासा का क्या होगा ये तभी तै होगा जब युद्ध समाब्ध होगा या युद्ध विराम होगा और ये दोनों सूर्थें फिलहाल तो कम से कम नहीं देख रहे हैं हाँ एक बाद जो अब तक युद्ध के दोरान देखी गई वो ये की अरब वॉर्ड का कोई भी देशो हमाज के साथ जमीन पर युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं है ना ही खुल कर मदद देने के लिए राजी है यमन के हूथी वे द्रोहियों के हमले या लेबनान के हेजबुल्ला लड़ापों के अटैप इसरेल को रोख पाने में समर्थ नहीं है और इसरेल तब ही यो दविराम करेगा जब हमाज के अंतिम आतनकी को मार कर वो घाजा पर कबजा कर ले